अब हम बात कर रहे हैं वन साइडेड एरर की, ठीक है। आप लोग सब लोग बहुत ध्यान से समझना ये बात, ठीक है। One sided error, one sided error मतलब जब अकाउंट में एक तरफ की मिस्टेक है, राइट, तो क्या इंपैक्ट आएगा। सबसे पहले मुझे आप लोग बताओ, आपको सबने Trial balance को अच्छे से सीखा, सबने सीखा Trial balance अच्छे से? कैश का डेबिट नेचर होता है कि क्रेडिट नेचर होता
Debit.
Debit.
है? डेबिट नेचर होता है।
Debit.
अगर मैं उसको, उसका जो अमाउंट है, ठीक है, उसमें कोई चेंज कर देता हूं या फिर मैंने उसे गलत जगह पे पोस्ट कर दिया तो उसे रेक्टिफाई करना पड़ेगा कि नहीं?
Yes sir.
तो अगर आप करेक्ट फॉर्म पढ़ते हो तो कैश का डेबिट नेचर है, मशीनरी का क्या नेचर है?
Debit.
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 डेबिट। अच्छा, कैपिटल का क्या नेचर है?
Credit.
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 वेरी गुड, सबको पता है कि डेबिट क्रेडिट क्या होता है, राइट? कोई भी एक्सपेंस होगा तो डेबिट होगा, कोई भी इनकम होगी तो क्रेडिट होगी, राइट? यही होता है।
Yes sir.
चलो अब एरर को ध्यान से सुनेंगे सब लोग, ठीक है। Sales account was posted as rupees forty thousand instead of rupees four thousand. तो सेल्स अकाउंट में एरर है, कंफर्म करो,
Yes sir.
Yes sir.
सेल्स अकाउंट में एरर है। तो सेल्स अकाउंट में क्या प्रॉब्लम करी हमने, क्या किया हमने सेल्स अकाउंट में? हम
Four thousand की जगह फोर्टी थाउजेंड पोस्ट कर दिया।
Sir amount गलत, अमाउंट गलत आ गया।
वेरी नाइस, वेरी नाइस। तो हमने फोर थाउजेंड की जगह फोर्टी थाउजेंड पोस्ट कर दिया सेल्स अकाउंट में। तो मुझे अब सेल्स अकाउंट को ठीक करना है, सेल्स अकाउंट को ठीक करना है,
तो
एक सेकंड, चलो देखो। तो अब अगर मैं इस एरर को ठीक करूंगा तो सेल्स का अकाउंट फोर्टी थाउजेंड है, ओवरकास्ट है कि अंडरकास्ट?
ओवरकास्ट।
Overcast.
ओवरकास्ट, इसको बोलते हैं ओवरकास्ट, ज्यादा डाल दिया। तो अकाउंट से वापस निकालने हैं, सेल्स अकाउंट से वापस निकालने हैं पैसे। सेल्स क्रेडिट में आता है कि डेबिट में? जर्नल एंट्री फटाफट से बताओ।
Credit.
क्रेडिट।
तो वापस जब निकालने होंगे तो वो उसे रिवर्स कर दोगे। So you will write sales account debit to SuspenseAccount. तो हम वन साइडेड एरर को रेक्टिफाई करने के लिए किस अकाउंट का यूज करते हैं? We write SuspenseAccount. अब बोलो, क्या ये बात समझ आई? क्या ये एंट्री समझ आई?
अब हम दोबारा से लेजर बनाएंगे रेक्टिफाई करने के लिए।
हम दोबारा से लेजर नहीं, हम दोबारा से पहले जर्नल पास करेंगे, फिर जर्नल से तो ऑफकोर्स लेजर बनेगा ही, है ना?
यस सर। सर फिर तो हमें सारा दोबारा से करना होगा ना?
तो सारा दोबारा से नहीं करना होगा, दीज आर एडजस्टिंग एंट्रीज, और यही हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सीखते हैं।
ठीक है, यही हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सीखेंगे, इसीलिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट से पहले ये करना जरूरी है।
Okay sir.
क्या एंट्री समझ आ गई कैसे पोस्ट करी? क्या आपको एंट्री क्लियर हो गई कैसे पोस्ट करी, क्यों करी?
Yes sir.
चलो एक और ट्रांजैक्शन, ठीक है। Sales account was posted as rupees seven thousand instead of seventeen thousand. तो अब आपके हिसाब से क्या जर्नल एंट्री पोस्ट करनी चाहिए मुझे? बोलो बोलो बोलो, क्या एंट्री पोस्ट करनी चाहिए मुझे? अब सेल्स अकाउंट अंडरकास्ट है कि ओवरकास्ट, ये बताओ।
Undercast.
Undercast.
अंडरकास्ट। तो अंडरकास्ट के केस में क्या होगा, ये जो सस्पेंस है, वेरी गुड, सो अब SuspenseAccount डेबिट हो जाएगा और सेल्स अकाउंट अपनी जगह पे आ जाएगा।
Suspense debit हो जाएगा।
अब बोलो क्या ये बात समझ आ गई? और अमाउंट कितना हो जाएगा? टेन थाउजेंड।
सर वैसे फर्स्ट केस में तो हम कभी भी सेल्स को डेबिट नहीं करते।
अब हम करेंगे ना, अब हम रेक्टिफाई कर रहे हैं, Rectification में सब कुछ हो सकता है। अच्छा अब एक बात बताओ, आपने सेल्स अकाउंट में ज्यादा पैसे डाल दिए, ठीक है, वापस निकालने के लिए क्या उसे रिवर्स नहीं करोगे?
Yes sir.
तो बस ओवरकास्ट का मतलब है वापस निकालने, अंडरकास्ट का मतलब है दोबारा पुट करने। तो अंडरकास्ट में अकाउंट अपनी जगह पे रहता है, राइट? क्या ये बात समझ आई?
Yes sir.
तो OneSidedErrors में when an account is undercast, it will not change its original place. A debit item will remain in debit. A credit item will remain in credit. हाँ जी बोलो, क्या ये बात समझ आ गई? क्या ये बात सबको समझ आ गई? डेबिट के आइटम है तो डेबिट में ही रहेगी, क्रेडिट के आइटम है तो क्रेडिट में ही रहेगी। अगर अंडरकास्ट है, अगर अकाउंट क्या है, अंडरकास्ट। क्लियर है बात? चलो आगे नेक्स्ट बात लिखूं।
Yes sir.
When an account is overcast, it will change its original place. A debit item will be posted to credit A credit item will be posted to debit. ये बात बताओ, क्या ये दोनों रूल समझ आ गए? क्या ये रूल क्लियर है?
Yes sir.
सिंपल है रूल, पूरा OneSidedErrors इसमें खत्म हो जाएगा। जल्दी से बताओ, रूल क्लियर है?
Yes sir.
चलो अब एक ट्रांजैक्शन बोल रहा हूं, सब लोग एंट्री ट्राई करेंगे, ठीक है? चैट बॉक्स में लिख सकते हैं entry. Machine costing rupees 2 lakh purchased, but the machinery account was posted as rupees 22,000. Journal entry pass करो फटाफट से, डू इट, ट्राई करो, पूरी एंट्री लिखना, पूरी entry. Very good, very good. यहाँ पे मशीनरी अकाउंट अंडरकास्ट है कि ओवरकास्ट है, इतना सोचो। वेरी गुड आदि, शाबाश। ओवरकास्ट है कि अंडरकास्ट है?
Undercast.
अंडरकास्ट है, तो अंडरकास्ट है तो मशीन अकाउंट अपनी जगह पे रहेगा। मशीन एक एसेट है, एसेट डेबिट होते हैं, डेबिट ही रहेगा। सो मशीनरी अकाउंट डेबिट, और क्या लिखोगे आप? SuspenseAccount. और अमाउंट कितना हो जाएगा आपके लिए? 1,78,000 एंड 1,78,000। क्लियर है एंट्री सबको? कैसे डाली? रूल समझ आ गया सबको अच्छे से, कैसे रूल हमने प्लेस करा? अगर यही अंडरकास्ट की जगह ओवरकास्ट होता तो एंट्री क्या होती? रिवर्स हो जाती, राइट? एंट्री रिवर्स हो जाती। कंफर्म करो, क्लियर है बात?
Yes sir.
Yes sir.
ओके, एक और, एक और, ठीक है। Rent paid rupees 6,000 posted to cash account as rupees 600। Entry लिखो चैट बॉक्स में, जिसको आती है फटाफट से समझ आ गई, एंट्री लिखो चैट बॉक्स। एरर कहां पे है सोचो, एरर कहां पे है?
अच्छा, एरर रेंट में है कि कैश में?
Cash.
कैश। तो कैश अकाउंट अंडर कास्ट है कि overcast? Cash account under cast है कि ओवरकास्ट? कैश में कम डालें क्या ज्यादा? वेरी गुड, शाबाश, चैट बॉक्स में लिखते रहो। तो कैश अकाउंट अंडर कास्ट है,
Yes sir.
तो cash account debit to suspense account, right? कितने, कितने का? 5400।
Fifty four hundred.
क्या ये बहुत डिफिकल्ट था रूल, एंट्री रूल ये वाला?
No sir.
क्या तरीका समझ आ गया अच्छे से कैसे एंट्री डालते हैं वन साइडेड एरर में?
Yes sir.
कोई ट्रबल नहीं है इसमें?
No sir.
Okay, very nice. चलो एक और, एक और केस, ठीक है। अब यहां पर एक वर्ड का डिफरेंस समझा रहा हूं मैं आपको, जिसमें आप ध्यान रखोगे कि one sided error two sided error में क्या फर्क होता है। ये जो लेजर के एरर होते हैं, जो पोस्टिंग के एरर होते हैं, these are basically one sided error. ज्यादातर आपको ये वन साइडेड एरर ही दिखेंगे, मोर और लेस यू विल फाइंड कि ये हमेशा वन साइडेड एरर है, क्योंकि लेजर में आप एक जगह मिस्टेक करते हो। लेजर जब आप बनाते हो तो एक चीज का बना रहे हो ना, वन बाय वन क्रिएट करते हो ना।
Sir इससे तो दो अकाउंट्स में इफेक्ट आएगा ना, जैसे कैश और बैंक दोनों।
नहीं देखो, अगर आप लेजर पोस्टिंग करते हो, जैसे आपने बोलो, जैसे आपने क्या करा यहाँ पे, आपने आपकी जो ट्रांजैक्शन थी वो क्या थी कि rent paid rupees six thousand was posted to cash account as rupees six hundred. तो आपकी जो ओरिजिनल एंट्री बनती वो क्या बनती? रेंट अकाउंट टू कैश। आपकी एंट्री तो यही थी ना, देखो। तो आपने रेंट अकाउंट को तो सिक्स थाउजेंड पूरा लिखा क्योंकि उसमें तो कोई एरर नहीं है, लेकिन कैश अकाउंट में क्या था, आपने कितने लिखे? सिक्स हंड्रेड, राइट। तो एरर कहां पे था? एरर सिर्फ कैश में था, तो ये वन साइडेड एरर था।
Cash. Yes. Yes sir.
तो जर्नल में तो आप ऐसा एरर नहीं करते ना, सिक्स थाउजेंड सिक्स थाउजेंड लिखोगे ना जर्नल में तो, क्या नहीं? ये कौन सा एरर है?
Yes.
ये पोस्टिंग का एरर है। पोस्टिंग का जो एरर होता है वो लेजर की मिस्टेक होती है। किसकी मिस्टेक होती है? लेजर की। So ledger errors are one sided errors. वो क्या होते हैं जनरली? One sided errors. तो इसलिए पोस्टेड जब भी वर्ड आएगा, पोस्टेड जब भी वर्ड आएगा तो उसे क्या कंसिडर करा जाता है? One sided error. बात याद रहेगी सबको, ये वन साइडेड एरर पोस्टिंग का एरर होता है। क्या ये बात क्लियर रहेगी? हाँ जी, क्लियर है बात?
और जो TwoSidedErrors होता है वो कहां पे मिलता है आपको? वो आपको जर्नल में मिलता है। आपने दोनों अकाउंट में गड़बड़ करी है, ठीक है। लेकिन हम पहचाने कैसे कि वो OneSidedErrors है या TwoSidedErrors, ठीक है। मिस्टेक यहां पे होती है बच्चों से। तो देयर आर सम कीवर्ड्स जिनका आपने ध्यान देना है। जब भी आपको पोस्टिंग का एरर है, ये पोस्टिंग का एरर था ना, तो ये वन साइडेड था, राइट। अगर यहां रिकॉर्डिंग लिखा होता, अगर यही ट्रांजैक्शन होती, देखो रेंट ऑफ रुपीस ऐसे लिखा होता, लिखने का तरीका देखो, rent paid rupees six thousand recorded, या पोस्टिंग की जगह पे वर्ड क्या होता, रिकॉर्डेड एज रुपीज सिक्स हंड्रेड। यहाँ पे स्पेसिफिकली कैश की बात नहीं हुई, देखो वर्ड क्या आ गया साथ में, रिकॉर्डेड। तो ये जर्नल का एरर है कि लेजर का एरर है, ये बताओ।
जर्नल.
Journal.
पूरी जर्नल गलत लिखी है, इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब रेंट का अकाउंट भी अंडरकास्ट है और कैश का अकाउंट भी अंडरकास्ट है।
Yes sir.
क्या ये बात ठीक है?
Sir मतलब दोनों में सिक्स हंड्रेड लिखा है।
नहीं, हाँ दोनों में सिक्स हंड्रेड लिखा है। इसका मतलब ठीक करने के लिए क्या करूं, फिफ्टी फोर हंड्रेड दोनों में लिखना पड़ेगा, राइट।
Fifty four hundred.
अब बोलो, बात समझ आई क्या सबको?
Yes.
ये लॉजिक समझ आया? रिकॉर्डेड वर्ड का क्या मतलब है और पोस्टेड वर्ड का क्या मतलब है? Please confirm.
Yes sir.
डिफरेंस पता चल गया? तो ये TwoSidedErrors है क्या one sided error?
Two sided error.
Two sided.
Error. तो वन साइडेड और टू साइडेड का फर्क पता चल गया क्या मतलब होता है, राइट।
Yes sir, clear.
अच्छा, अगर ये सिक्स थाउजेंड की जगह सिक्सटी थाउजेंड एंटर हो जाता तो, अब ये ओवरकास्ट था कि अंडरकास्ट?
Overcast.
ओवरकास्ट। तो पूरी की पूरी एंट्री में चेंज आता,
Cash to rent.
कैश टू रेंट, और अमाउंट कितना होता आप दोनों का, फिफ्टी फोर थाउजेंड। अमाउंट हमेशा डिफरेंस रहेगा जितने की गलती हुई है। अब क्लियर करो, ओवरकास्ट में अकाउंट अपनी जगह चेंज करते हैं, अंडरकास्ट में अकाउंट अपनी जगह पे रहते हैं। दोनों बातें क्लियर?
Yes sir, clear.
कोई है ऐसा जिसको ये एरर के बारे में नहीं समझ आया? जस्ट रेज योर हैंड। फर्क पता चल गया सबको? पता चल गया कि क्या फर्क होता है। अच्छा चलो ठीक है, एक और चीज बताता हूँ, एक छोटा सा टेबल इंसर्ट कर रहा हूँ यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए, मुझे आप लोग बताओगे, ठीक है।
आप लोग कंफर्म करोगे कौन सा एरर कैसे पोस्ट करना चाहिए हमें, ठीक है। सी देखो, मान लो कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूं बैंक बैलेंस, तो बैंक बैलेंस का ओरिजिनल क्या नेचर है?
Debit.
Debit.
तो ओरिजिनल जो उसका इफेक्ट है वो कहाँ पे होगा? हमेशा डेबिट में होगा। Trial balance में डेबिट पे आता है ना वो,
Yes sir.
तो अगर वो ओवरकास्ट होगा या अंडरकास्ट होगा, अगर मान लो बैंक, बैंक बैलेंस आपका अंडरकास्ट है तो वो डेबिट में रहेगा कि क्रेडिट में रहेगा फिर?
Debit.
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 वेरी गुड, शाबाश। तो अगर वो ओरिजिनल उसका डेबिट है तो वो अंडरकास्ट है तो डेबिट ही रहेगा, ओवरकास्ट होगा तो क्या हो जाएगा?
Credit.
Very nice. Debtor, debtor कौन होते हैं? जिनसे पैसे लेने हैं, राइट?
Debit.
तो डेबिट, डेटर का नेचर क्या है? डेबिट है। अंडरकास्ट होगा तो डेबिट ही होगा, ओवरकास्ट होगा तो क्या हो जाएगा?
Debit.
Credit.
क्रेडिट। वेरी गुड, ठीक है। बैंक लोन, अगर आप बैंक से लोन लेते हो
Credit.
तो बैंक लोन एक लाइबिलिटी है, उसका नेचर क्या है?
Credit.
अंडरकास्ट होगा तो क्या रहेगा?
Credit.
Credit.
ओवरकास्ट होगा तो क्या हो जाएगा?
Debit.
Debit.
फंडा क्लियर हो गया, right? Office expenses,
Debit.
Debit.
very good. Office expenses का ओरिजिनली नेचर है डेबिट, अंडरकास्ट होगा तो डेबिट रहेगा, ओवरकास्ट होगा तो क्रेडिट।
Credit.
शाबाश, गुड। परचेजेस क्या होते हैं?
Debit.
Debit.
परचेजेस डेबिट होते हैं, अगर अंडरकास्ट होंगे तो,
Debit.
ओवरकास्ट होंगे तो क्रेडिट, राइट? लॉजिक क्लियर हो गया। वेजेस या फिर सैलरीज दोनों क्या है हमारे लिए? एक्सपेंस है,
Debit.
नेचर उनका डेबिट है, राइट? अंडरकास्ट होंगे तो डेबिट होंगे, ओवरकास्ट होंगे तो क्या हो जाएंगे?
Credit.
तो अब फंडा क्लियर हो गया कौन सी चीज क्या होती है, राइट? क्लियर है ये बात?
Yes sir.
इंटरेस्ट रिसीव्ड, क्या नेचर है इंटरेस्ट रिसीव्ड का?
Credit.
Credit.
क्रेडिट नेचर, ओके। तो वैसे उसका नेचर क्रेडिट है क्योंकि वो एक इनकम है। अंडरकास्ट होगा तो क्रेडिट ही रहेगा, ओवरकास्ट होगा तो क्या हो जाएगा?
Debit.
Debit.
डेबिट। बात समझ आ गई सबको? क्लियर हो गया ये फंडा अब अच्छे से? बोलो, कोई है ऐसा जिसको ये लॉजिक नहीं समझ आया?
Yes.
हाँ जी, जल्दी से बोलो, क्लियर है सबको? चलूं आगे?
बोलो यार फटाफट से, अगर OneSidedErrors समझ आ गए तो आगे चले।
Yes sir, clear.
ठीक है, चलो अब मैं एक ट्रांजैक्शन बोलूंगा, मुझे सोच समझ के बताना उसके बारे में, ठीक है? आप लोग बताओगे। Wages paid rupees 10,000 posted to wages account as rupees 1100. Journal entry आप लोग पोस्ट करके बताओ मुझे चैट बॉक्स में क्या बनेगी। शाबाश शाबाश, एंट्री पोस्ट करो। ओरिजिनल एंट्री क्या बननी चाहिए थी? वेजेस पेड रुपीज 10,000, इसकी जर्नल एंट्री क्या बनेगी? Wages to cash. Original entry wages to cash बनेगी। आपने वेजेस अकाउंट में अंडरकास्ट करा कि ओवरकास्ट, इतना सोचो बस। वेजेस अकाउंट में ओवरकास्ट करा कि अंडरकास्ट करा,
Sir, undercast.
और वर्ड पोस्टेड लिखा है कि रिकॉर्डेड लिखा है?
Posted.
Posted.
One side.
तो फिर OneSidedErrors है कि TwoSidedErrors है?
One sided.
One sided.
वन साइडेड। तो फिर दूसरी तरफ क्या आएगा?
Sir फिर कैश में लिखेंगे suspense.
SuspenseAccount. OneSidedErrors है कि टू साइडेड? सिंपल सा आंसर है मेरा। It is OneSidedErrors और टू साइडेड, जल्दी से बताओ।
Sir, one sided.
OneSidedErrors में हम लोग कैश लिखेंगे कि सस्पेंस लिखेंगे?
Suspense.
सस्पेंस लिखेंगे। और अमाउंट कितना आएगा?
8900.
क्या ये बात समझ आ गई सबको? क्या ये एंट्री क्लियर हो गई सबको? जल्दी से बताओ, फंडा क्लियर? चलूं आगे?
अगर नहीं आया तो बताओ, आ गया तो बताओ। लॉजिक क्लियर हो गया? नहीं आया तो हैंड रेज कर सकते हो। यहाँ पे वर्ड है, कीवर्ड है पोस्टेड। पोस्टेड के केस में सस्पेंस आएगा, वो वन साइडेड एरर माना जाएगा।
सर मतलब हमेशा सस्पेंस ही लिखेंगे अगर कैश या बैंक में होगा।
यस yes, अगर पोस्टेड है, अगर वर्ड पोस्टेड है बच्चे, अगर रिकॉर्डेड होता, अगर रिकॉर्डेड होता तो वो दोनों साइड की मिस्टेक होती, फिर सिर्फ वेजेस में गड़बड़ नहीं होती। ठीक है।
ओके सर।
अच्छा, अब ये सेकंड केस पढ़ो, ये आपका एक केस था, सेकंड केस पढ़ो, इसका क्या है, क्या लिखा है, इसके लिए क्या एंट्री बनेगी बताओ। एरर कहाँ पे है, सिर्फ वेजेस में है या कैश में भी है? जल्दी सोच के बताओ, एरर सिर्फ वेजेस में है या कैश में भी है? मुझे तो लग रहा है सिर्फ वेजेस में गड़बड़ है। देखो debit side of wages account गलत लिखा है,
यस सर, सिर्फ वेजेस में है।
सर दोनों में है।
दोनों में है, कैश में भी है,
यस सर।
कैसे यार?
नो सर, सिर्फ वेजेस में है।
सिर्फ वेजेस में गड़बड़ है, लिखा है देख debit side of wages account. Wages account मतलब ये लेजर का एरर है या जर्नल का, ये सोच।
लेजर।
वेजेस अकाउंट एक लेजर, लेजर में बनेगा ना कि जर्नल में बनेगा,
लेजर में सर।
तो फिर क्या होएगा? वन साइडेड एरर है ना,
Wages account debit to suspense.
Same entry, बिल्कुल सेम एंट्री जो अभी पास करी आप, बिल्कुल सेम, बिल्कुल सेम एंट्री दोनों केसेस में, कोई फर्क नहीं है, क्वेश्चन को पूछने का फर्क है। क्या ये क्लियर हो गई बात? बोलो बोलो जल्दी से बताओ।
Yes sir.
ओके, अब यहां लिखा है रिकॉर्डेड, as rupees one thousand, eleven hundred. अब क्या करूं, अब क्या आएगी एंट्री? अब एरर किस चीज का है?
दोनों का वेजेस और कैश।
तो दोनों में अंडरकास्ट है कि ओवरकास्ट?
Undercast.
अंडरकास्ट, तो एंट्री अपनी जगह पे रहेगी same.
Wages to cash.
Very nice, wages to cash. अब आपकी एंट्री हो जाएगी वेजेस टू कैश अकाउंट, क्योंकि दोनों में एरर है। और अमाउंट आपको पता ही है एटी नाइन हंड्रेड रहेगा, डिफरेंस जो भी होगा वही आपका अमाउंट रहेगा। अब बोलो एंट्रीज क्लियर हो गई ये वाली कैसे करी?
Yes sir.
कोई डिफिकल्ट है इसमें कुछ? जल्दी से बता दो। वन साइडेड एरर समझ आ गए कैसे करते हैं वन साइडेड एरर?
No sir. No sir.
सबको वन साइडेड एरर क्लियर हो गए? जस्ट रेज योर हैंड अगर नहीं आया है तो एक बार बोलो बस फटाफट से कि हाँ कोई प्रॉब्लम है, कोई चीज नहीं समझ आई तो बोलो, जल्दी से बताओ। और बहुत सिंपल है वन साइडेड एरर, कुछ भी नहीं है, बस इतना देखना है कि अकाउंट का ओरिजिनल नेचर क्या था और अमाउंट ओवरकास्ट है कि अंडरकास्ट। अगर अंडरकास्ट होगा तो कैसे ट्रीट करना है और ओवरकास्ट होगा तो कैसे ट्रीट करना है। ओवरकास्ट में बस रिवर्स हो जाएगी एंट्री, राइट, कोई और डिफरेंस नहीं, सिर्फ एंट्री विल बी रिवर्स्ड। अगर ये रूल क्लियर हो गया तो वन साइडेड एरर में तो कुछ है नहीं, कहानी आ जाएगी टू साइडेड की, जो कि हम नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे ऑफ कोर्स। तो क्या ये वन साइडेड एरर क्लियर है? मान लू
Yes sir.
ये दो क्वेश्चन है आपके सामने, जिसमें सेकंड क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the difference in SuspenseAccount, ये आपको कैलकुलेट करना है साथ में। तो आप जब ये सारी जर्नल एंट्रीज पास कर लोगे तो क्या आप उससे एक SuspenseAccount बना सकते हो? लेजर बनाना आता है ना सबको? सबको लेजर बनाना आता है ना?
Yes sir.
क्या सस्पेंस का लेजर बना सकते हो? सारी इन पांचों जर्नल एंट्रीज को डालने के बाद, इन फाइव जर्नल एंट्रीज को डालने के बाद can you create SuspenseAccount?
Yes sir.
Yes sir.
तो SuspenseAccount को जब आप बना लोगे तो SuspenseAccount का जो बैलेंस सीडी है वो आपका आंसर होगा, ठीक है। आपसे SuspenseAccount का बैलेंस मांगा है, हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन सबने ट्राई करना है, मैं ये पोस्ट कर रहा हूं आप सबके पास ग्रुप में, ठीक है।
Sir sir question one का सेकंड पार्ट कैसे होएगा?
हाँ जी। Goods worth rupees 1500 returned by Brown and Company have not been recorded anywhere. तो जब कहीं रिकॉर्ड ही नहीं करा तो रिकॉर्डिंग की जर्नल एंट्री कौन सी होती है? जर्नल का एरर है कि पोस्टिंग का एरर है? सोच, रिकॉर्डेड
जर्नल का सर।
जर्नल, तो जर्नल नहीं डाला ना, इसका मतलब।
तो किसी ने हमें गुड्स रिटर्न करे,
सब ओरिजिनल एंट्री डाल देंगे इसमें।
हाँ ओरिजिनल एंट्री डाल देंगे। तो किसी ने हमने गुड्स रिटर्न करे तो ये परचेज रिटर्न था या सेल्स रिटर्न, पहले ये बताओ।
Sales return.
sales Return, तो सेल्स रिटर्न की जर्नल एंट्री आती है,
Sales return. Yes sir.
वही आपका आंसर है, ठीक है,
Okay sir.
ओके। एक चीज और लिख रहा हूं मैं आप लोगों के लिए, थोड़ा सा गाइड करने के लिए, वर्ड रिकॉर्डिंग या फिर वर्ड एंटर्ड जब भी लिखा हो, जब भी इन दोनों में से कोई वर्ड लिखा हो तो वो कौन सा एरर होता है आपके लिए? TwoSidedErrors, यानी वो जर्नल का एरर है, याद रखना। ये कीवर्ड्स हैं जो आपको काम आएंगे बहुत। और OneSidedErrors क्या है आपके लिए? जब पोस्टिंग का एरर है, ठीक है, डन। ये दोनों क्वेश्चन आप सबने ट्राई करने हैं, ये आपका आज का काम है।